Hello everyone and welcome back to gaming side. और गाइज आज हम लोग एक बार फिर से farming Simulator 23 के ऊपर बात करेंगे। और मेरा ये जो स्टैंड है माइक्रोफोन होल्ड करके जो रखता था वो आज कुछ सेट नहीं आ रहा था, तो मैंने उसको साइड पे कर दिया। सो, आज farming Simulator 23 के तीन जो हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं जो काफ़ी लोग कमेंट कर रहे हैं बहुत टाइम से, और इतने ज़्यादा इन चीज़ों के ऊपर कमेंट आ रहे हैं कि मैंने सोचा कि इनके ऊपर एक पर्टिकुलर वीडियो बना दूँ। और पैक्स ईस्ट एक बोस्टन में जो है वो एक गेमिंग इवेंट हुआ था, उसमें farming Simulator 23 जो है वो जायंट सॉफ्टवेयर वालों ने अपने कुछ एम्बेसडर्स को जो है वो दिखाई है। सो, जो जनरल पब्लिक थी वहाँ पे उनके लिए वो आ, नहीं थी अवेलेबल, तो जो एम्बेसडर्स हैं उनको सिर्फ दिखाई है और उनको मतलब कि प्ले करने का एक चांस दिया है, लेकिन उनके लिए भी जो है वो रूल यही था कि आप ना स्क्रीनशॉट शेयर कर सकते हैं, ना गेम प्ले दिखा सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते, आप सिर्फ देख सकते हैं और लोगों को बता सकते हैं कि ये कैसी है। सो ये पैक्स ईस्ट के नाम से जो है वो एक यूएसए में इवेंट हो रहा था, तो उसकी जो है वो बाद से काफ़ी चीज़ें जो है वो खुल के सामने आई हैं। तो काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है वो इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हैं, लेकिन मैं जिन तीन चीज़ों के ऊपर आज मेनली डिस्कस करूँगा वो है mobile और स्विच के दरमियान जो है वो क्या फ़र्क होगा, क्या farming Simulator 23 Nintendo switch के ऊपर डिफरेंट होगी mobile के ऊपर, वैसे होगा ये फ़र्क, आगे चल के बताता हूँ क्या। और फिर बहुत से लोग जो है वो पूछ रहे थे कि snow होगी farming Simulator 23 में या नहीं, तो इसके ऊपर भी हम लोग जो है वो बात करेंगे। And last but not the least हम बात करेंगे कि farming Simulator 23 में मोड्स या Multiplayer होंगे या नहीं। सो, मैंने ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पे लिख रखी हैं, सो ताकि मैं भूलूँ नहीं। अक्सर बात करते करते जो है वो मैं काफ़ी जो मेन टॉपिक है उससे थोड़ा सा हट जाता हूँ, तो इस दफ़ा मैंने जो है वो मेन की पॉइंट जो है वो यहाँ पर लिख छोड़े हैं। तो जो सबसे पहले चीज़ इसके ऊपर बात करते हैं वो है difference between Nintendo Switch and mobile. So जो farming Simulator 23 होगी आ, क्या वो Nintendo switch के ऊपर और mobile के ऊपर सेम ही होगी? तो मैंने अपने मेन चैनल के ऊपर वैसे तो एक वीडियो जो है वो इस टॉपिक के ऊपर बना रखी है, और अगर आप में से कुछ लोग जो है वो मेरा मेन चैनल जो है वो फॉलो कर रहे हैं तो उनको पता चल ही गया होगा अभी तक, एक्सट्रीम गेमिंग फीवर के नाम से मेरा मेन चैनल है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ। तो भैया फ़र्क है काफ़ी ज़्यादा। एक तो सबसे पहले जो ऑब्वियस फ़र्क है वो प्राइस का है कि Nintendo switch के ऊपर वो गेम जो है वो फोर्टी फाइव डॉलर्स की है because of Nintendo Switch policy, pricing policy. उनके स्टोर की पॉलिसी है कि आप पैंतालीस डॉलर से कम की गेम बेच ही नहीं सकते, चाहे आप जो कुछ भी मर्ज़ी कर लें। सो, एक तो प्राइस डिफरेंस है। दूसरा जो मेन डिफरेंस है ना वो प्राइस की वजह से ही है, वो है व्हीकल्स का। तो जो Nintendo switch के प्लेयर्स होंगे, मतलब वो लोग जिन्होंने गेम जो है वो Nintendo switch के ऊपर बाई की होगी, तो जब गेम लॉन्च होगा तो Nintendo switch वालों को गेम में 130 व्हीकल्स, टूल्स, मशीन्स देखने को मिलेंगी। टोटल अगर बात करें तो 134 बनते हैं। तो जो mobile प्लेयर्स हैं आ, उनके लिए ये तादाद कम है। तो जब गेम लॉन्च होगी mobile के लिए, एंड्रॉयड और आईओएस के लिए, और अगर आप डाउनलोड करोगे या बाय करोगे mobile के ऊपर। तो आपको जो mobile प्लेयर्स को जो व्हीकल्स मिलेंगी वो सिर्फ हंड्रेड होंगी। सो now switch players के लिए क्यों जो है वो एक सौ चौंतीस हैं और mobile प्लेयर्स के लिए जो है वो क्यों एक एक हंड्रेड हैं? सो, इसकी रीज़न अभी तक डेवलपर्स ने यही दी है क्योंकि Nintendo switch के ऊपर गेम की प्राइस ज़्यादा है, तो वो चाहते हैं कि गेम जो है वो अपनी थोड़ी सी कीमत जो है वो जस्टिफाई करे। Nintendo switch वालों को ऐसा ना लगे कि यार ये सेम गेम के लिए हम इतना ज़्यादा पैसा जो है वो लगा रहे हैं, क्यों ना हम लोग जो है वो इसको mobile के ऊपर ही ख़रीद लें, क्योंकि farming Simulator 20 के टाइम पे ऐसा ही हुआ था। तो जो Nintendo switch के ऊपर थे उन्होंने जब गेम बाय की तो उन्होंने बहुत क्रिटिकल रेटिंग दी थी गेम को, जो प्ले स्टोर पे ऊपर जाके आप रेटिंग देते हैं तो उन्होंने बहुत कम रेटिंग दी थी। सिर्फ यही उनकी मेन जो है वो रीज़निंग थी कि भाई सारे फीचर्स तो सेम ही है, कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा नहीं है, तो हमसे फोर्टी फाइव डॉलर्स और mobile वालों से सिर्फ सेवन डॉलर्स क्यों चार्ज कर रहे हो। तो इस तरह से इस बार डेवलपर्स ने थोड़ा सा ट्रिक किया है, उन्होंने जो है वो Nintendo switch वालों को thirty vehicles, thirty four vehicles, tools, machines, इसमें सारा कुछ है, व्हीकल्स भी हैं, टूल्स भी हैं, मशीन्स भी हैं, वो Nintendo switch वालों को ज़्यादा दे दिए हैं जबकि mobile वालों के लिए कम रख दिए हैं at the start of the game. लेकिन इसमें भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप mobile प्लेयर हैं और आप चाहते हैं कि आपको भी एक सौ चौंतीस पूरी की पूरी मशीन्स, टूल्स और व्हीकल्स मिलें तो आप वो गेम में बाई कर पाओगे। सो ये एक डीएलसी सिस्टम टाइप जो है वो चीज़ निकल आएगी। सो उसमें बेसिकली होगा ये कि आप जो है वो अगर आपने वो आ, ए, मतलब कि जो व्हीकल्स आपके पास नहीं है, Nintendo वालों के पास है, आप भी वो बाय करना चाहते हैं तो आप गेम में क्वींस, गोल्ड क्वींस बाय करोगे और उन गोल्ड क्वींस को यूज़ करते हुए आप वो थर्टी फोर एक्स्ट्रा जो व्हीकल्स हैं, टूल्स हैं, मशीन्स हैं जो Nintendo switch वालों को मिल रही है वो आप भी बाय कर सकते हो। सो इन अ वे आपको फिर थोड़ा सा एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो मेरा मुझे जो लगता है डेवलपर्स की बात सुन के, वो कह रहे हैं कि तकरीबन एक डॉलर के राउंड अबाउट जो है वो डीएलसीज़ की कॉस्ट होगी। सो ऑब्वियसली मल्टीपल डीएलसीज़ होंगे, एक ही डीएलसी में वो चौंतीस व्हीकल्स आपको नहीं दे देंगे, तो मल्टीपल डीएलसीज़ होंगे। सो सभी की अगर हम प्राइस को कैलकुलेट करें तो मेरे ख्याल से पंद्रह सोलह डॉलर्स जो है वो प्राइस बन जाएगी mobile के ऊपर भी गेम की। ना ऑब्वियसली जब आप बेस गेम बाय करोगे तो वो आपको एट डॉलर्स में मिलेगी। एट डॉलर्स को आप अपनी करेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं। बहुत से लोग इंडिया से देख रहे हैं, पाकिस्तान से देख रहे हैं। सो अगर आप अपने रीजन के मुताबिक गेम की प्राइस जानना चाहते हैं तो आप अपने रीजन में डॉलर की जो वैल्यू हो उसको एक डॉलर की जो वैल्यू उसको एट से मल्टीप्लाई कर दे तो आपको गेम की प्राइस जो है वो मिल जाएगी। सो यही प्राइस जो है वो होने वाली है। तो कंट्री के हिसाब से कम या ज़्यादा नहीं होगी, तो गेम की प्राइस जो है वो हर मुल्क में एट डॉलर्स के इक्वल ही होगी। सो, ये तो हो गया Nintendo switch, और इसके अलावा और कोई फ़र्क नहीं है, ग्राफिक्स भी सेम है, फिज़िक्स भी सेम है, सारी की सारी सेम गेम होगी। सिर्फ यही एक मेन डिफरेंस है कि जो Nintendo switch वाले हैं उनको एक सौ चौंतीस vehicles as a part of the game मिलेंगी, जबकि जो mobile प्लेयर्स हैं उनको जो है वो सिर्फ सौ व्हीकल्स मिलेंगी। वो एक सौ चौंतीस पूरी करना चाहते हैं तो वो बाय कर लें एक्स्ट्रा पैसे दे के, अदरवाइज़ वो फिर हंड्रेड व्हीकल्स ही जो है वो इंजॉय करें। So that's the difference. So अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, वो है जी snow. तो काफ़ी स्क्रीनशॉट जो है वो वायरल हो रहे हैं। मेरे फेसबुक ग्रुप में बहुत सा, सारे लोग जो हैं वो स्क्रीनशॉट्स वायरल कर रहे हैं। और वो स्क्रीनशॉट आया कहाँ से वो मैं आपको बता देता हूँ। बेसिकली क्लच सिमुलेशन के नाम से एक यूट्यूबर है, वो डीजे गोहैम के साथ गया था पैक्स ईस्ट, उन्होंने अटेंड किया था। तो वहाँ पे जब उनको डेवलपर्स ने खेलने के लिए गेम दी थी तो उन्होंने चुपके से स्क्रीनशॉट ले लिया। तो वो मेन मेन्यू का स्क्रीनशॉट था और शायद उनको इसकी इजाज़त मिल गई डेवलपर से, तो उन्होंने वो स्क्रीनशॉट शेयर कर दिया। और वो एक्चुअल ऑथेंटिक स्क्रीनशॉट है। बहुत से लोग कमेंट्स में लिख रहे हैं कि ये फेक है। भाई वो फेक नहीं है, वो एक्चुअल farming Simulator 23 का स्क्रीनशॉट है और वो आप उसको जो है वो एक फेक स्क्रीनशॉट जो है वो नहीं कह सकते हैं because it's from an authentic source. तो एक और चीज़ मैं आज यहाँ पे छोटी सी शेयर कर दूँ, जब डीजे गोहैम से पूछा गया कि गेम के मतलब, तो उसने यही बोला था कि farming Simulator 23 जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। तो अगर देखा और ग्राफिक्स भी जो है वो इसके farming Simulator 20 से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं। सो अगर हम देखें तो जो मैंने प्रिडिक्शन की थी आज से एक महीना पहले कि farming Simulator 22 जो है वो भी farming Simulator 19 के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ थी, तो वो मेरे ख्याल से थोड़ी बहुत ठीक साबित हो रही है, क्योंकि farming Simulator 23 जो है वो काफ़ी ज़्यादा जायंट्स इंजन में मेजर मेजर चेंजेस करने के बाद जो है वो काफ़ी ज़्यादा उसमें इंप्रूवमेंट आई है। तो हो सकता है कि इस बार farming Simulator 23 जो है वो ज़्यादा डिवाइसेस पे रन करें। और अभी जो रिसेंटली जो उनको पैक्स ईस्ट पे भी farming Simulator 23 खिलाई गई है एम्बेसडर्स को, वो भी फुल वर्जन नहीं था, वो दो हफ्ते पुराना वाला वर्जन था। सो अभी गेम जो है वो प्री जो है वो अल्फ़ा फेज़ में भी नहीं आई है। सो आप कह लें कि अभी गेम जो है वो अब फिफ्टी परसेंट बना है। सो अभी हम कुछ स्पेकुलेट नहीं कर सकते कि क्या होगा क्या नहीं होगा। और इसी के रिलेटेड एक और अगला जो मेन की पॉइंट है आज की वीडियो का वो है जब स्क्रीनशॉट लोगों ने देखा, जिन लोगों को ऑथेंटिक लगा, उन्होंने पहला क्वेश्चन यही किया कि Multiplayer और मोड सपोर्ट कहाँ है। सो अगेन वैसे तो गेम अभी तक जो है वो Multiplayer जो है वो फिफ्टी परसेंट कंप्लीट है। सो, अभी तक Multiplayer और मोड सपोर्ट कंफर्म नहीं है। मोड मोड्स तो नहीं आने वाले, ये तो डेवलपर्स ने कंफर्म कर दिया, और Multiplayer भी नहीं होने वाला, ये भी अभी तक उन्होंने कंफर्म कर दिया। फ्यूचर में चल के farming Simulator 23 में डेवलपर्स ऐड कर दे तो कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन उनकी एक जो इंस्टिंक्ट बता रही है वो यही है कि farming Simulator 23 में ये दोनों चीज़ें जो है वो नहीं होने वाली, ना हैं ना होंगी ही शायद। और बाकी वो डेवलपर लोग हैं, अगर किसी दिन उनका मीटर शार्ट हुआ तो हो सकता है वो ऐड कर दें, लेकिन अभी तक जो उनकी एक्सटिंक्ट इंस्टिंक्ट सॉरी इंस्टिंक्ट्स हैं वो यही बता रही हैं कि ये चीज़ें नहीं आने वाली गेम में।
सो सॉरी मैं पिछली जो पॉइंट के ऊपर बात कर रहा था वो मैं भूल गया, मतलब uh, बात किसी और तरफ निकल गई। तो मैं बात कर रहा था स्नो की, जो स्क्रीनशॉट रिवील हुआ है उसमें स्नो जो है वो नज़र आ रही है। सो अगर आप क्लच सिमुलेशन का वीडियो देखें तो वो बोलेगा कि उसने स्नो नहीं देखी ड्यूरिंग इस गेम प्ले, लेकिन अगर हम डीजे की बात करें तो उसने कहा था कि स्नो है farming Simulator 23 में, और जो वहाँ पे कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर जो है वो उसके साथ खड़ा था कर्मिट, उसने भी कंफर्म किया था कि farming Simulator 23 में स्नो होगी। So at the end of the day overall अगर हम एक नतीजा निकालना चाहें कि farming Simulator 23 में स्नो होगी या नहीं, तो the answer is yes, most likely farming simulator 23 में स्नो होगी और दोनों मैप्स में होगी मोस्ट सर्टनली, क्योंकि वो जब खेल रहे थे मैप तो वो अमेरिकन मैप था एम्बरस्टोन, और उसमें जो है वो स्नो थी, तो ऑब्वियसली फिर यूरोपियन में तो होगी होगी, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि अमेरिकन मैप्स में स्नो नहीं होती, जबकि यूरोपियन जितने भी मैप होते हैं उनमें स्नो लाजमी जो है वो होती है। सो अगर यहाँ पे गेम में अमेरिकन मैप में स्नो है तो फिर यूरोपियन मैप में तो मस्ट हैव चीज़ है। सो गाइज़ आज की इस वीडियो को हम यहीं पे एंड करते हैं। अगर आप किसी और टॉपिक के ऊपर चाहते हो कि मैं उसको कवर करूं farming Simulator 23 को लेके, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ये भी कमेंट सेक्शन की वजह से ही वीडियो जो है वो पॉसिबल हो पाई है, क्योंकि ये तीन क्वेश्चंस जो है वो बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंटली पूछे जाते थे। और मैं अभी रिकैप कर देता हूँ। Mobile वर्सेस Nintendo switch में farming Simulator 23 का डिफरेंस ये है कि मोबाइल वालों को 100 व्हीकल सिर्फ मिलेंगी बेस गेम में, और जो Nintendo switch वाले हैं उनको 134 व्हीकल्स मिलेंगी। लेकिन अगर मोबाइल प्लेयर्स वाले भी 134 व्हीकल्स हासिल करना चाहते हैं तो उनको पैसे एक्स्ट्रा स्पेंड करने पड़ेंगे और वो 134 व्हीकल्स जो है वो गेम में से बाय करके पूरी कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ थी कि स्नो होगी farming Simulator 23 में या नहीं, तो स्नो होगी। आ, जो कम्युनिटी कोऑर्डिनेटर है उसने भी कंफर्म कर दिया और डीजे ने शायद देखी भी है गेम प्ले में स्नो। सो अभी तक के लिए ज़्यादा चांसेस यही हैं कि स्नो होगी farming Simulator 23 में। और तीसरा पॉइंट था कि farming Simulator 23 में Multiplayer होगा या नहीं, तो आंसर इज़ के नो। अभी तक के लिए ना farming Simulator 23 में Multiplayer मोड है और ना ही मोड सपोर्ट है, और शायद फ्यूचर में भी हमें ये दोनों चीज़ें देखने को ना मिलें। सो गाइज़ ये थी आज की वीडियो। और क्या आप लोग जानना चाहते हैं farming Simulator 23 को लेके, मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, न्यू चैनल पर सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Bye bye.